नमस्कार, मैं प्रिया। आज है 16 जुलाई। चले जानते हैं Bihar की 25 बड़ी खबरों को। Bihar में Covid-19 प्रभावितों की संख्या बीस हजार के पार। Bihar में Covid-19 प्रभावितों की संख्या में रफ्तार बरकरार है। Bihar स्वास्थ्य विभाग के द्वारा बीते दिन जारी किए गए अपडेट तक तेरह सौ बीस नए मरीजों की पुष्टि की गई है, जिसके बाद Bihar में प्रभावितों की कुल संख्या बीस हजार एक सौ तिहत्तर हो गई है। पाए गए मामलों में प्रभावित जिलों की बात करें तो सबसे ज्यादा Patna में दो सौ बयालीस, araria में सत्रह, Arwal में नौ, Aurangabad में दस, Banka में नौ, Begusarai में पचहत्तर, bhagalpur में एक सौ पच्चीस, Bhojpur में चौदह, Buxar में सत्रह, Darbhanga में नौ, gaya में तैंतालीस, gopalganj में तेईस, jamui में चार, jehanabad में पाँच, kaimur में पच्चीस, katihar में बत्तीस, खगड़िया में अस्सी, kishanganj में बारह, lakhisarai में दस, madhepura में तीन, madhubani में एक, munger में बत्तीस, Muzaffarpur में उनसठ, nalanda में सैंतीस, nawada में बावन, पश्चिम चंपारण में तिरानवे, पूर्वी चंपारण में इक्कीस, purnea में चौबीस, rohtas में सैंतीस, सहरसा में तेरह, samastipur में चौंतीस, सारण में चार, शेखपुरा में तेरह, शिवहर में नौ, सीतामढ़ी में चार, siwan में नब्बे, सुपौल में आठ, वैशाली में पच्चीस मामले सामने आए हैं। वहीं दूसरी तरफ Covid-19 से ठीक होने वाले मरीजों की संख्या की बात करें तो स्वास्थ्य विभाग की तरफ से बीते दिन शाम चार बजे तक जारी किए गए अपडेट के अनुसार अब तक कुल मिलाकर तेरह हजार पाँच सौ तैंतीस मरीज ठीक हो चुके हैं। वहीं Covid-19 की वजह से अब तक एक सौ सत्तावन लोगों की जान जा चुकी है। लॉकडाउन का पालन नहीं करने वालों के खिलाफ पुलिस लेगी सख्त एक्शन। Covid-19 के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए Bihar सरकार ने एक बार फिर से लॉकडाउन, जो कि 16 जुलाई से इकतीस जुलाई तक लागू होने वाली है, उसके तहत नियमों का पालन करना अनिवार्य कर दिया है। लॉकडाउन के दौरान नियमों का पालन नहीं करने वालों पर पुलिस सख्ती से पेश आने वाली है, जिसके तहत पुलिस विभाग में पहले यह साफ कर दिया गया है कि जो भी इस लॉकडाउन का उल्लंघन करते देखे गए हैं उनके खिलाफ सख्त से सख्त कदम उठाया जाएगा, किसी को छोड़ा नहीं जाएगा, जिसकी पुष्टि एडीजी पुलिस मुख्यालय जितेंद्र कुमार ने की है। Bihar राजभवन में Covid-19 के एंट्री के बाद एक्शन में आया Patna नगर। Bihar राजभवन में Covid-19 के दस्तक देने के बाद Patna नगर निगम अब एक्शन में आ गई है। Patna नगर निगम की टीम पूरे राजभवन को अंदर और बाहर से सैनिटाइज किया जा रहा है, जिसके बाद पहले राजभवन समेत अन्य विभागों में बीस लोग Covid-19 से संक्रमित पाए गए हैं। Bihar में Covid-19 का संक्रमण लगातार बढ़ता जा रहा है। शिक्षा विभाग में सभी छात्रों को इकतीस जुलाई तक अस्सी दिनों का अनाज देने की कही बात। Covid-19 के बढ़ते प्रभाव के कारण Bihar में एक बार फिर से लॉकडाउन लागू कर दिया गया है। इस दौरान पहली से लेकर आठवीं कक्षा तक के छात्रों को अस्सी दिनों का अनाज दिया जाएगा, जिसे लेकर मिड डे मील निदेशक ने सभी जिलों को पत्र लिखकर आदेश जारी कर दिया है। हालांकि इसके बारे में पहले ही आदेश दिया गया था, लेकिन एक बार फिर से इससे अनुपालन करने का निर्देश मिड डे मील निदेशक को दे दिया गया है। मिली जानकारी के अनुसार यह काम शिक्षकों को दिया गया है कि वो मिड डे मील की राशि अब शिक्षा विभाग की तरफ से सीनियर छात्रों के अकाउंट में ट्रांसफर करे।
Bihar को बनाया जाएगा रंगीन मछलियों का हब। Bihar को जल्द ही रंगीन मछलियों का हब बनाने पर सोच विचार किया जा रहा है। सरकार इसके लिए अनुदान भी देने को तैयार है, जिसके तहत अगर आप भी रंगीन मछली पालन करने का सोच रहे हैं तो आपके लिए यह समय बहुत ही उपयुक्त है, जिसके तहत सरकार रंगीन मछली उत्पादन, बिक्री और एक्वेरियम निर्माण के माध्यम से अधिक से अधिक युवाओं और महिलाओं को रोजगार दिलाने का लक्ष्य रखा है। मिली जानकारी के अनुसार सामान्य वर्ग को चालीस प्रतिशत, S C, S T, OBC समेत सभी वर्ग की महिलाओं को साठ प्रतिशत अनुदान दिया जाएगा। आईएमडी ने Bihar में मानसून से राहत मिलने की जताई उम्मीद। भारी बारिश और बाढ़ से जूझ रहे Bihar समेत पूर्वोत्तर के कई इलाकों में जल्द ही मानसून से राहत मिल सकती है। मौसम विभाग की खबर के अनुसार उत्तर और मध्य भारत में मानसून की सक्रियता से बारिश की गतिविधियां बढ़ सकती हैं, तो वहीं Bihar और पूर्वोत्तर के जिन इलाकों में बीते दिन भारी बारिश के कारण बाढ़ के हालात बने हैं, वहां अब भारी बारिश का सिलसिला रुकता नजर आएगा। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल आए कोविड 19 की चपेट में। Bihar के भाजपा कार्यालय बुरी तरीके से कोविड 19 की चपेट में आ चुका है। मिली जानकारी के अनुसार पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल भी कोविड 19 प्रभावित हो गए हैं। सिर्फ संजय जायसवाल ही नहीं बल्कि उनकी पत्नी और मां की रिपोर्ट भी पॉजिटिव आई है। पार्टी सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार संजय जायसवाल को सर्दी, खांसी और हल्का बुखार था, जिसके बाद उन्होंने अपना जांच करवाया, जिसमें उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। Bihar में कोविड 19 के बेकाबू हो रहे हालात ने स्वास्थ्य विभाग की बढ़ाई चिंता। Bihar में कोविड 19 का संक्रमण लगातार बढ़ता जा रहा है। 24 घंटे में कोविड 19 की वजह से 14 लोगों की जान चली गई है। इस तरह से कोविड 19 से जान गंवाने वालों की संख्या एक सौ सत्तावन पर पहुंच गई है। वहीं 24 घंटे में 514 मरीज भी ठीक हो चुके हैं। वहीं अब तक कुल मिलाकर तेरह हजार पाँच सौ तैंतीस मरीज ठीक हो चुके हैं, जिसके बाद स्वास्थ्य विभाग ने कहा है कि Bihar में रिकवरी की दर सड़सठ दशमलव शून्य आठ फीसदी है। इतना ही नहीं, बेलगाम बढ़ रहे मामलों को देखते हुए 24 घंटे में कुल मिलाकर दस हजार बावन सैंपल की जांच की गई है। CBSE ने जारी की दसवीं परीक्षा के परिणाम। बारहवीं की परीक्षा के बाद दसवीं परीक्षा के परिणाम CBSE ने बीते दिन जारी कर दिए हैं। CBSE द्वारा जारी किए गए परिणाम में एक बार फिर से लड़कियों ने ज्यादा सफलता प्राप्त की है। लड़कियों ने लड़कों के मुकाबले ज्यादा अंक हासिल किए हैं। इस बार Bihar और झारखंड का रिजल्ट भी बेहतरीन आया है। Bihar और झारखंड की सफलता प्रतिशत नब्बे दशमलव छह नौ प्रतिशत देखने को मिली है। वहीं CBSE के दसवीं के घोषित नतीजों में इक्यानवे दशमलव चार छह प्रतिशत छात्र सफल हुए हैं। CBSE द्वारा जारी किए गए रिजल्ट में सबसे बेहतरीन रिजल्ट दक्षिण भारत में तिरुवनंतपुरम का रहा है। तिरुवनंतपुरम में निन्यानवे दशमलव दो आठ फीसदी छात्र सफल हुए हैं। ठेला पर कोविड 19 सेंटर जाते डॉक्टर की तस्वीर पर तेज प्रताप यादव ने कसा तंज। बीते दिन सोशल मीडिया पर एक तस्वीर तेजी से ट्रेंड कर रही थी, जिसमें एक डॉक्टर कोविड 19 के इस माहौल में ठेला पर चढ़कर कोविड 19 सेंटर की तरफ जा रहे थे, क्योंकि तेज बारिश होने की वजह से कोविड 19 मरीजों का इलाज करवाने वाले सेंटर में पानी घुस गया है। स्वास्थ्य विभाग की बदहाली की यह तस्वीर सोशल मीडिया पर तेजी से ट्रेंड कर रही है। वहीं Bihar के पूर्व स्वास्थ्य मंत्री तेज प्रताप यादव ने भी ट्वीट करके तस्वीर साझा की है और सरकार की व्यवस्था पर सवाल उठाते हुए लिखा है कि बदसूरत विकास की खूबसूरत तस्वीर।
Bihar में इकतालीस दरोगा और एएसआई का हुआ तबादला। Bihar में तबादलों का सिलसिला लगातार जारी है। बीते दिन मिली जानकारी के अनुसार Bihar में इकतालीस दरोगा और एएसआई का तबादला किया गया है। विभाग की ओर से ट्रांसफर ऑर्डर जारी कर दिया गया है, जिसके बाद तबादले की पूरी सूची भी जारी कर दी गई है। Bihar पुलिस की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार बक्सर जिले के पुलिस अफसरों का तबादला किया गया है। तबादले की सूची में इक्कीस दरोगा और बीस जमादार का नाम शामिल है। यह सभी वैसे अधिकारी है जो लंबे समय से पोस्टिंग की प्रतीक्षा कर रहे थे। कोविड 19 के इस माहौल में खेसारी लाल यादव दिखे धान की रोपाई करते। कोविड 19 के बढ़ते माहौल के बीच सभी कलाकार घरों में देखे जा रहे हैं। वहीं इसी बीच फिल्म की रिकॉर्डिंग छोड़कर बॉलीवुड से लेकर भोजपुरी के सुपरस्टार अलग अलग काम करते नजर आ रहे हैं। कुछ दिनों पहले सलमान खान खेती करते नजर आ रहे थे, वहीं अब भोजपुरी सुपरस्टार खेसारी लाल यादव भी अपने गाँव में धान रोपाई करते नजर आए हैं। इस दौरान उन्होंने गाना भी गाया और किसानों की मेहनत की सराहना भी की है। खेसारी लाल की वजह से इन दिनों अपने गाँव में रह रहे हैं, जिसके बाद धान रोपाई का समय भी है। ऐसे में खेसारी लाल यादव अपने पुराने दिन को याद करते हुए खेत पहुंच गए और धान की रोपाई करते देखे गए। रेफर किए हुए मरीज ही देखे जाएंगे Patna एम्स में। Patna एम्स कोविड 19 डेडिकेटेड अस्पताल बन चुका है, यानी कि Patna एम्स में दूसरे लोगों का इलाज नहीं करवाया जाएगा। सिर्फ कोविड 19 मरीजों का ही वहां पर रेफर किए हुए मरीज का इलाज होगा। इतना ही नहीं, अस्पताल प्रशासन ने साफ तौर पर परिजनों के प्रवेश पर रोक लगा दी है, जिसके लिए एम्स के गेट पर ही जांच की व्यवस्था कर दी गई है। साथ ही सुरक्षा व्यवस्था के लिए तीन शिफ्ट में पुलिस बल की तैनाती भी की गई है। इससे पहले बीते दिन सदर एसडीओ ने भी एम्स पहुंचकर निदेशक डॉक्टर प्रभात कुमार सिंह, अस्पताल अधीक्षक समेत अन्य पदाधिकारियों के साथ बैठक की थी। लॉकडाउन के दौरान उड़ानों को नहीं किया जाएगा कैंसिल। Bihar में इकतीस जुलाई तक दोबारा से लॉकडाउन की घोषणा कर दी गई है। हालांकि जारी किए गए गाइडलाइन में यह साफ तौर पर कहा गया है कि इस लॉकडाउन में हवाई सेवा प्रभावित नहीं होगी। Patna एयरपोर्ट से घरेलू विमान सेवा का प्रसारण होता रहेगा। तेईस मार्च से लागू हुए लॉकडाउन के बाद पच्चीस मई से घरेलू विमान सेवा शुरू की गई थी। तब से लगातार विभिन्न शहरों के लिए Patna एयरपोर्ट पर विमान की आवाजाही हो रही है। अनलॉक वन शुरू होते ही विमानों की संख्या बढ़ाई गई है। फिलहाल राजधानी Patna में एयरपोर्ट से चौबीस जोड़े विमान का परिचालन किया जा रहा है। वहीं इस दौरान बाहर आ रहे यात्री या कहीं जा रहे यात्रियों को इस लॉकडाउन में किसी सरकारी पास की जरूरत नहीं पड़ेगी। लॉकडाउन के दौरान हवाई यात्रा करने वाले यात्रियों का पास उनका एयर टिकट ही माना जाएगा। शिक्षक नियोजन की तारीख में एक बार फिर से हुआ बदलाव। Bihar में हाई स्कूल एवं प्लस टू विद्यालयों में शिक्षकों के नियोजन की तारीख में एक बार फिर से बदलाव किया गया है, जिसके तहत कोविड 19 के इस माहौल में इकतीस जुलाई तक लॉकडाउन की वजह से नियोजन की तारीख में भी बदलाव कर दिया गया है। इस संबंध में शिक्षा विभाग ने अधिसूचना जारी कर दी है, जिसके तहत शिक्षा विभाग ने साफ तौर पर बताया है कि अब शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया अगस्त तक कर ली जाएगी। शिक्षा विभाग की अधिसूचना के अनुसार अनुमोदित मेधा सूची एवं रोस्टर के आधार पर चयनित अभ्यर्थियों की सूची का प्रकाशन तीन अगस्त तक किया जाएगा। वहीं नियोजन इकाई द्वारा काउंसलिंग के बाद नियोजन पत्र निर्गत छह सात अगस्त तक कर दिया जाएगा।
लॉकडाउन के दौरान ट्रेनों से आने वाले लोगों को रखना होगा कुछ खास बातों का ध्यान। आज से एक बार फिर से Bihar में लॉकडाउन की अवधि शुरू हो रही है, जिसके बाद लॉकडाउन के दौरान ट्रेन से अन्य राज्यों से आए लोगों को अपने गंतव्य पर जाने के लिए Bihar में किसी तरह की पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं मिलेगी, क्योंकि बंद के दौरान पब्लिक ट्रांसपोर्ट पूरी तरह से बंद रहेगी। रेलवे स्टेशन पर पहुंचने के बाद यात्रियों को दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। इन सब चीजों से बचने के लिए पहले ही निजी वाहन उन्हें बुक करवाना होगा। बंद के दौरान निजी टैक्सी, ऑटो रिक्शा पर रोक नहीं है। आप अपने संबंधित स्टेशन से टैक्सी और ऑटो बुक कर लें। सुशांत सिंह मामले की सीबीआई जांच की मांग पर बोले अमित शाह। जा प्रमुख पप्पू यादव ने गृहमंत्री अमित शाह से मदद मांगते हुए सुशांत सिंह राजपूत के मामले में सीबीआई जांच की बात कही थी। इसके बाद मंत्री अमित शाह ने पप्पू यादव का जवाब देते हुए अमित शाह ने कहा है कि इस पूरे मामले में आवश्यक कदम उठाए जाएंगे। संबंधित विभाग में आगे से उठाए जाने वाले कदमों के लिए पत्र भेज दिया गया है। इतना ही नहीं, अमित शाह ने यह भी बताया कि अब पत्र दिनांक सोलह जून दो हज़ार बीस को प्राप्त हुआ था, जिसके बाद माध्यम से अपने सुशांत सिंह राजपूत के मामले में केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो से पूरे मामले की जांच करवाने का आग्रह किया है। आपके पत्र की विषय वस्तु कार्मिक और प्रशिक्षण विभाग से संबंधित है। आवश्यक कदम हेतु संबंधित मंत्रालय से संपर्क कर लिया गया है। सुशील कुमार मोदी ने चुनाव से ज्यादा कोविड 19 से निपटने को बताया जरूरी। उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने बीते दिन Bihar में कोविड 19 के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए इसे चुनौती बताया है। इतना ही नहीं, उन्होंने यह भी साफ कहा है कि चुनाव आने में फिलहाल तीन महीने से ज्यादा का वक्त है। सरकार के सामने कोविड 19 से निपटने की चुनौती है, जिसके तहत उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने ट्वीट करते हुए लिखा है कि Bihar विधानसभा चुनाव के लिए सभी तीन महीने से ज्यादा का समय बचा हुआ है, इसीलिए इस मुद्दे पर सोचने से ज्यादा संक्रमण से निपटने पर ध्यान दिया जाना चाहिए। जो लोग इस पर लगातार बयानबाजी कर रहे हैं, चुनाव आयोग के विवेक पर अविश्वास कर रहे हैं। विधानसभा चुनाव को लेकर तेजस्वी यादव ने साफ किया अपना पक्ष। इस साल Bihar में विधानसभा चुनाव होने हैं। विधानसभा चुनाव को लेकर तैयारियां जोर शोर से देखने को मिल रही है। इसी क्रम में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने भी चुनाव को ध्यान में रखते हुए अपना पक्ष साफ कर दिया है, जिसमें उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि विधानसभा चुनाव परंपरागत तरीके से कराया जाए। इतना ही नहीं, उन्होंने आगे यह भी कहा है कि जब कोविड नाइन्टीन के इस माहौल में कोई परेशानी नहीं है तो परंपरागत चुनाव कराने में क्या हर्ज है। अगर वाकई में कोविड नाइन्टीन में लोगों का बुरा हाल कर रखा है तो चुनाव का सवाल ही पैदा नहीं होता। मांझी और कुशवाहा दिल्ली के लिए हुए रवाना। महागठबंधन दल में लगातार जारी उठापटक अब साफ साफ दिखने लगी है। बीते दिन से हम प्रमुख जीतन राम मांझी और रालोसपा प्रमुख उपेंद्र कुशवाहा दिल्ली के लिए रवाना हो गए हैं। मिली जानकारी के अनुसार जीतन राम मांझी बुधवार के समय दिल्ली के लिए रवाना हुए हैं। मांझी के दिल्ली दौरे के पीछे की वजह फिलहाल सामने नहीं आई है। वहीं रालोसपा अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा भी दिल्ली रवाना हो गए हैं, मगर इनके जाने के पीछे की वजह भी साफ नहीं आई है। मगर जानकारों की माने तो शायद वो शक्ति सिंह गोयल से मुलाकात करने वाले हैं। हालांकि दोनों नेताओं के अचानक से दिल्ली जाने पर सियासी गलियारे में एक बार फिर से सरगर्मी साफ देखने को मिल रही है। Patna में कोरोना प्रभावितों की संख्या में बेलगाम बढ़ोतरी के कारण बनाए गए 114 कंटेनमेंट जोन। राजधानी Patna में कोविड 19 के लगातार बढ़ते मामलों को देखते हुए कुल मिलाकर अब तक 114 कंटेनमेंट जोन बना दिए गए हैं, जिसकी पुष्टि Patna जिला प्रशासन की तरफ से की गई है। जिसके परिणाम स्वरूप Patna सिटी अनुमंडल में तेईस, Patna सदर में अड़तीस, दानापुर में अड़तीस, मसौढ़ी में सात, पालीगंज में आठ कंटेनमेंट जोन बना दिए गए हैं, जिसमें हजारों की संख्या में लोग रहने पर मजबूर है।
ऋषभ पंत ने धोनी को बताया सबसे पसंदीदा बैटिंग पार्टनर। महेंद्र सिंह धोनी के विकल्प के तौर पर देखे जाने वाले ऋषभ पंत ने महेंद्र सिंह धोनी की तारीफ की है, जिसके तहत उन्होंने बीते दिन महेंद्र सिंह धोनी को याद करते हुए दिल्ली कैपिटल्स के साथ बातचीत करते हुए कहा है कि महेंद्र सिंह धोनी उनके पसंदीदा बैटिंग पार्टनर है, उनके साथ बल्लेबाजी करने में बहुत ज्यादा मजा आता है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, ऋषभ पंत अब तक इंटरनेशनल क्रिकेट में अपनी छाप नहीं छोड़ पाए हैं, जिनकी उनसे उम्मीद की जा रही है। आईआईटी दिल्ली में बनाई गई कोविड 19 जांच किट। कोविड 19 के बढ़ते माहौल के बीच आईआईटी दिल्ली ने कोविड 19 की जांच किट तैयार कर ली है, जिसके तहत सिर्फ तीन घंटे में ही रिजल्ट सामने आ जाएगा। मिली जानकारी के अनुसार आईआईटी ने नई टेस्टिंग किट को लॉन्च किया है। इस टेस्टिंग किट की कीमत तीन सौ निन्यानवे बताई गई है। हालांकि बाजार पहुंचते हुए इसकी कीमत छह सौ पचास रुपए तक हो जाएगी। आईआईटी दिल्ली की ओर से यह दावा किया गया है कि इस किट से तीन घंटे के अंदर कोविड 19 टेस्ट का रिजल्ट सामने आ जाएगा। फेसबुक के बाद अब गूगल भी जियो के साथ करेगा पार्टनरशिप। कुछ दिनों पहले फेसबुक में रिलायंस इंडस्ट्रीज में हिस्सेदारी के लिए पार्टनरशिप करने का हाथ बढ़ाया था। गूगल ने भी जियो प्लेटफॉर्म के साथ सात दशमलव सात प्रतिशत हिस्सेदारी के लिए तैंतीस हजार सात सौ सैंतीस करोड़ रुपए का निवेश करने का फैसला सुनाया है, जिसका ऐलान रिलायंस इंडस्ट्रीज के प्रमुख अंबानी ने कंपनी के तैंतालीसवें वर्षगांठ के दौरान किया है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि जियो प्लेटफॉर्म एक रणनीतिक निवेश के तौर पर हम गूगल का स्वागत करते हैं। हमने यह पक्का सौदा किया है, जिसके तहत जियो प्लेटफॉर्म में गूगल सात दशमलव सात प्रतिशत हिस्सेदारी प्राप्त कर रहा है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर ने हमारे सवालों का जवाब दिया है उनके नाम है स्वीटी सिंह राजपूत, सोनू कुमार, सदर आलम, उजाला चौधरी, सूरज कुमार, विजय कुमार, रिया खान, दिव्यांशु कुमारी, दीपा कुमारी, शिवजी पाठवा, आशीष राज, विकास कुमार। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। कोविड नाइन्टीन के बढ़ते प्रभाव को देखते हुए नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव द्वारा विधानसभा चुनाव को परंपरागत तरीके से करवाने की मांग से आप कितने सहमत हैं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। अगर आप ये वीडियो हमारा यूट्यूब पर देख रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। और अगर आप ये वीडियो हमारा फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।